हेलो फ्रेंड, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि PAPER CHEKING प्रोसेस क्या से होता है। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले जैसे आप लोगों का BOARD EXAM अभी स्टार्ट होने वाला है, तो आपका BOARD EXAM हो जाएगा तो फिर आप लोग रिजल्ट का इंतजार करोगे। तो इस बीच में जो है BOARD EXAM होने के बाद और रिजल्ट आने के पहले जो बीच में जो होता है PAPER CHEKING, वो किस प्रकार होता है। तो देखो, PAPER CHEKING का प्रोसेस ये है कि जो Examiner है वो आप लोगों का पेपर चेक करता है, और जो Examiner के ऊपर एक मॉडरेटर होता है, फिर जो है उसके बाद चीफ मॉडरेटर होते हैं। तो अभी ऐसा होता है कि एक मॉडरेटर के नीचे जो है कम से कम पंद्रह से बीस जो है Examiner होते हैं। तो वो Examiner जो है पेपर को साइन जो है सिग्नेचर जो है पूरा वो चेकिंग करते हैं। अभी कहने का मतलब ये है कि जो है Examiner के पास आंसर की आता है तो उसी प्रकार वो चेक करते हैं। और जो है उनको जो है Examiner को जो है कम से कम ढाई सौ से लेकर तीन सौ पेपर दिया जाता है, और Examiner को जो है पंद्रह से बीस दिन के अंदर चेक करके मॉडरेटर को देना रहता है। अगर किसी बच्चे का ज़्यादा अच्छा मार्क्स आता है, नाइन्टी प्लस जाता है, तो उसको एक बार मॉडरेटर भी चेक करता है। अगर जो है एट्टी परसेंट से कम रहा तो Examiner ही चेक करता है, फिर ऊपर जो है वो ज़्यादा देखते नहीं है। लेकिन अगर किसी का अच्छा मार्क्स आ रहा है तो फिर मॉडरेटर चेक करेगा, और फिर ऐसे जाके फिर चीफ मॉडरेटर के पास वो एक बार जाता है। तो इस प्रकार ये PAPER CHEKING प्रोसेस है। तो Examiner जो है पंद्रह से बीस दिन में ढाई सौ से तीन सौ पेपर चेक करते हैं। तो उसके लिए जो है उसमें आप लोगों को टेंशन नहीं लेना, आप लोगों को अच्छा ही मार्क्स मिलेगा, क्योंकि पंद्रह से बीस दिन में जो है ढाई सौ से लेकर तीन सौ तक पेपर साइन करना है। तो Examiner जो है इसको दूसरे भी काम होते हैं, तो इसके लिए आप लोगों लोगों ने अगर अच्छे से प्रेजेंटेशन अगर पेपर में लिखा है, अच्छे से प्रेजेंटेशन किया है, तो आप लोगों को अच्छा मार्क्स मिलेगा। आपको अच्छे से लिखना है और आपको जो है प्रेजेंटेशन अच्छा रखना है। अगर आपका प्रेजेंटेशन रहा, पेपर प्रेजेंटेशन अच्छा रहा, तो आपको अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। तो Examiner के पास ज़्यादा टाइम नहीं रहता कि आपका जो है एक एक लाइन पर है। ऐसा कोई जो Examiner नहीं होगा जो कि चेक PAPER CHEKING करने के लिए एक एक लाइन पर, ऐसा नहीं। अगर आपने अच्छे से लिखा है, आपने अच्छे से पेपर प्रेजेंटेशन रखा है, मेन पॉइंट को अंडरलाइन किया, तो आपको अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। Okay friend, bye.